कि है कि हिलो एब्रीवन मेडिशन है सैमभूकस नाइग आँग और सेमभूकस नाइगड़ा जो है जो है या केपरिफोलाशी फैमिली की है इसका कॉमन नेम है एल्टर और यह फैमिलीः' कि परी फोलिशी ठीक है इसके कांस्टूटिशन के अगर हम बात करें तो स्क्रूफलस चिल्टर्न्स होते हैं जिनको ग्लेंड से रिलेटीट समस्या बनी रहती हैं और अक्सर यह एर पैसेज को एफेक्ट करती हैं तो ऐसे बच्चे जिनमें एर पैसेज की प्रॉब्लम होती हो सेंबुकरस बहुत इच्छी रेप्लिया बहुत जादण अच्छी है इसके पर्सेंट जो ठीक होते हैं पहले तो बहुत ज़्यादा रोवेश रवन्मास चड़ा होता हैं लेकिन बाद में कैसे हो यह जब जाग रहे होते हैं तब भी जब सोने जाते हैं तब भी और ड्राइए हीट आती है जब करमी लगती तब भी तो पूरे बॉड़ी में स्वेटेंग होती हिरती बहुत ज्यादा पसीना आता है ठीक है अचा जो ऐसे बच्चे हैं या ऐसे लोग जो आखेंग बंद करत तो हमारी यह है, ठीक है, mentally अगर हम बात करें, तो भई, violent emotions जो होते हैं, खतरनाक ज़्यादा सोच लिया हो, ज़्यादा anxiety का रहाट हो गई हो, किसी का दुख मनाना हो, सोख मना रहे हैं, यह sexual intelligence है, उसमें भी बहुत ज़्यादा emotions आ जाते हैं, violent emotions, उसके बाद काफी ज़्याद emotions है, आते हैं, गुस्सा आता है, बच्चो को भी आता है गुस्सा, तो बढ़ों में भी दे सकते हैं, ऐसा नहीं कहरेंगे, कि सिर्फ बच्चो को ही देना है, कोई remedy बच्चो और बोड़े और उसके लिए नहीं होती है, हम सभी में दे सकते हैं, ठीक है, नोस के अगर हम बा रात के समय उनको ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होती है उनको सास लेने में दिक्कत होती है नर्सिंग में भी दिक्कत होती है वो दूद पीते ना तब भी क्या रहना माउथ से सास ले रहे हैं अब वहीं से दूद भी पी रहे हैं तो फिर सास कहां से लेंगे उनकी तो पढ़ेगा रात में अगर सोर आए बच्छा तो इतना जादा उसको सास लेने में प्राब्लम होती ही जब तक उठके नहीं बैठ जाएगा तब तक भाई वह सफोगेट करेगा उसका चेहरा ना पूरा नीला पढ़ जाएगा बुदू पढ़ जाता है और उसको सास लेने में दिक्कत होती इसलिए बैठ जाता है उठकर उठकर बैठेगा तब जाके डिलीप मिलेगा ठीक है तो इंस्पाइरेशन तो आराम से कर लेता है इंस्पाइर अच्छे से कर लेता है लेकिन एक्सपाइरेशन नहीं कर पाता है जब हबाहर निकालने होती है तो नहीं कर पाता यह important point है कि inspiration अच्छा है इसका ठीक है? expiration भी कार है, nearly suffocate हो जाता है, जब भी expiration करता है तो suffocation भी होता है ठीक है attack थोड़ी दिर तक आते हैं, फिर चले आते हैं, फिर थोड़ी दिर बाद आते हैं, फिर चले आते हैं बच्चाyorsun नहीं पाता है उसकी पूरी की पूरी नीद करणा पा जाती उसे बार बार उठकर वैटना पड़ता है ठीक है तो स्लीपस में ये छोटे चोटे आटेक्स पढ़ते रहते हैं और उसको बार बार नीद नहीं आती है क्यूं नीद नहीं आ रही है ओके लाश्ट सेज हो ग्रूप की जब खाजी बगरा होती है और इसकी लाश्ट सेज हो तब सफोकेशन की इस तरह के अटेक्स आते हैं तो बहुत चीजी रेमिडी है कफ के अगर हम बात करें तो कफ कैसा होता है सफोकेटिव कफ होता है बच्चे को रुला देता है मिड पारी और बच्चे को रात में जगा देने वाली सफोकेटिव कफ होती है एक सफोकेटिव है और एक डीप ड्राई है जो फीवर होता है उसके प्रक्सिजिसमे में जो फीवर आता है उसमें डीप और ड्राई कफ होती है या डीप ड्राई कफ होने के साथ में फीवर भी आ और इसन तरह चाता है थीक अगर डीवर कफ है अगर फीवर भी आ रहा है साथ में संबूकस ठीग heat सफोटिक कफ में एक्टोली इसवाज मों होता है चैस्ट में इनेट होगी और 하지 फालो सुरही तरह से सुरह हो तररव जोगे को सुखी हीट आती है और ठश्ठ के फीवर के आधाया प्यास ही लगती उसको ठीक है और अनकबनिंग से ुश्टे से तरदधा'RE यह क्या घड़ता है अधाल का अनकबनिग बिल्कुल पसंद नहीं है इसको ट्रूटी सी रेमिडी है मिलता है जब वो बैड़ पर बैड़ जाते हैं तवारा मिलता है लेटने से तो दिक्कत होगी क्योंकि वो सास नहीं लिपाएगा तो सेमगस नेक्टरा जो है उसका अंस्ट्यूटीशिण के है शुरो फ्रलेश जज यह फड़ा है फॉर्मली बहुत अच्छे होता है बाद में कि इस तरी की समस्याओं के बजैसे और दुभी पद्रले में स्kell उंझा स्वचण नो आख से slipping आद एंजांक इशीयाशन और जा जाना siling लेटने के पाद